नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का हमारे YouTube channel BHU study capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। BHU Counselling 2020, BHU के यूजी कोर्सेज की जो ऑफलाइन Counselling आपकी है उसका पूरा प्रोसेस क्या होगा। बहुत सारी क्वेरी आई BHU Offline Counselling 2020 को लेकर, सर पूरा प्रोसेस क्या होता है, Counselling के दिन क्या-क्या होता है, पूरा प्रोसेस हमें डिटेल में समझाइए। क्या क्या लेकर के जाना होगा Counselling के दिन, यानी क्या Documents लगेंगे, उसके बाद क्या प्रेफरेंस एंट्री फॉर्म को फिर से एडिट किया जा सकता है जिन्होंने प्रेफरेंस एंट्री फॉर्म भरा है, उसके बाद आपका एंटी रैगिंग फॉर्म कहाँ मिलेगा, डोजियर आपको कैसे मिलेगा, कैसे भरना है, वो सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में समझाने वाला हूँ, क्योंकि आप सभी की लगातार इस पर क्वेरी बहुत सारी आ रही है। पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ जाएगा BHU Offline Counselling 2020 को लेकर। लेकिन उससे पहले जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें BHU से रिलेटेड लगातार अपडेट के लिए। यहाँ पर आपको BHU Counselling 2020, BHU admission 2020 से रिलेटेड लगातार आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं वीडियो की शुरुआत करूँ उससे पहले आपको बता दूँ, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, क्योंकि मेरी बातें वैल्यूएबल होने वाली हैं। अगर आप बीच में कहीं मिस करते हैं, यानी अगर आपने किसी सेंटेंस को मिस किया तो हो सकता है आपसे इन्फॉर्मेशन छूट सकती है और वहाँ पर फिर आप कंफ्यूजन में होंगे और फिर आपको पूछना पड़ेगा। इसलिए पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। उसके बाद भी अगर आपको कुछ ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में क्वेरी कीजिएगा, आपका कमेंट जरूर कंसिडर करके उस पर वीडियो आपके माध्यम से या फिर आपका कमेंट बॉक्स में आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं समझना और देखना कि BHU Offline Counselling 2020 का पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है। एकदम इनिशियल स्टेज से मैं आपको समझाऊंगा और फाइनल स्टेज तक समझाऊंगा, यानी एकदम शुरुआत करूंगा मैं एकदम इनिशियल पॉइंट से, जिससे आपको पूरा BHU Counselling 2020 का जो ऑफलाइन प्रोसेस है वो सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। सबसे पहले आपका कॉल लेटर इशू होता है। कॉल लेटर क्यों इशू हुआ? आपने अपना एंट्रेंस एग्जाम दिया, यानी आपने प्रवेश परीक्षा दी, उसका रिजल्ट आया, आपका रिजल्ट में जो भी मार्क्स आया उसके अकॉर्डिंग आपका कॉल लेटर इशू होता है। आपको अब कैसे पता चलेगा मेरा कॉल लेटर इशू हुआ या फिर नहीं इशू हुआ? सबसे पहले आपको चेक करना होगा, एक आता है आपका B H U online dot in पर जब आप क्लिक करेंगे और Counselling पोर्टल ओपन करते हैं, वहाँ पर जब आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आता है यूजी ओपन शेड्यूल। उस पर जब आप क्लिक करेंगे आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं कि आपका कितने रैंक से कितने रैंक तक का आपका कॉल लेटर इशू हुआ है, किस कैटेगरी में कितने रैंक से कितने रैंक तक, या फिर कितने मार्क्स थे कितने मार्क्स तक आपका कॉल लेटर इशू हुआ है। वहाँ पर आपने देख लिया मेरा इंडेक्स इतना था, मेरा मार्क्स इतना था और मेरा कॉल लेटर इशू हुआ है, ऐसा यूजी ओपन शेड्यूल में शो कर रहा है। उसके बाद आपको जाना होगा यूजी स्टूडेंट लॉगिन पर, वहाँ पर अपने ईमेल आईडी और अपने पासवर्ड के साथ लॉगिन करना होगा। जिस ईमेल आईडी और जिस पासवर्ड से आपने अपना फॉर्म भरा था उसी से आपको लॉगिन करना होगा। ये मैं एकदम इनिशियल स्टेज से बता रहा हूँ ताकि सभी को सारी चीज़ें समझ में आ जाएं, जिससे आपको मन में जो भी बीच-बीच में आपको क्वेरी उठ रही है वो सारी क्वेरी शांत हो जाएगी। सबसे पहले आप ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करेंगे। ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना होगा, आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आपके सामने BHU का पोर्टल खुल जाएगा। उस पोर्टल में आपको एक ऑप्शन शो करेगा कॉल लेटर का। कॉल लेटर पर, कॉल लेटर पर जैसे क्लिक करेंगे आपको एक और ऑप्शन आएगा अपने सब्जेक्ट को क्लिक करने का, यानी आपने जिसका फॉर्म भरा है वही आपके सामने खुलेगा। उसी पर क्लिक करने के बाद जैसे ही प्रोसीड करेंगे आपके सामने आपका कॉल लेटर खुल जाएगा। कॉल लेटर खुलते ही आपके सामने वहाँ पर लिखा होगा कॉल लेटर पर बहुत सारी चीज़ें आप सबसे पहले कॉल लेटर को एक बार पढ़ जाइएगा रफली, बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं सारी चीज़ें एक बार समझ लीजिएगा। BHU का जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं सारी चीज़ें उसमें आपको समझ में आ जाएंगी। BHU के कॉल लेटर पर आपको जो मेन चीज़ होगी वो आपको लिखा होगा डेट एंड वेन्यू, यानी आपका Counselling का डेट क्या है, आपका किस पर्टिकुलर डेट को आपकी Counselling होगी और किस वेन्यू पर होगी, वो दोनों चीज़ें आपके कॉल लेटर पर लिखी होंगी। उसी डेट को आपको अगर ऑफलाइन Counselling कराना है तो BHU के ऑनलाइन जिन्हें कराना है उसके लिए मैंने प्रोसेस में बचा बता चुका हूँ, उस वीडियो को आप जाकर के हमारे चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो जिन्हें ऑफलाइन Counselling कराना है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। ऑफलाइन Counselling कराने के लिए आपको जो डेट दी है और जो वेन्यू दिया है उसी डेट पर उसी वेन्यू पर आपको BHU के कैंपस में आना होगा अपने Counselling के लिए। अब आपके Counselling के दिन प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले आपको एक हॉल में बुलाया जाएगा, गर्ल्स को अलग हॉल में, बॉयज़ को अलग हॉल में, या फिर आपको एक ही हॉल में, या फिर जिस प्रकार से डिवाइड होगा। वैसे इस समय कोविड नाइन्टीन का जो महामारी चल रहा है उसके वजह से कई हॉल में आपको डिवाइड किया जाएगा। वो फैकल्टीज पर निर्भर है कि किस प्रकार से आपको डिवाइड करके कितने हॉल में बिठाते हैं। वहाँ पर बिठाने के बाद आपको जो रूल्स हैं वो समझाए जाएंगे कि आपकी Counselling कैसे होगी, ताकि आपको एक प्रकार से ओवरऑल रिव्यू समझ में आ जाए। वो सारी चीज़ें आपको BHU के कैंपस में आने के बाद समझाई जाती हैं उस हॉल में बिठा करके। हॉल में बिठा करके जैसे आप पूरा रूल समझ लेंगे, अपना पूरा जो भी नियम होगा, नियम कायदा होगा, सारी चीज़ें आपको वहाँ पर समझा दी जाएंगी। उसके बाद आपको वहाँ से भेजा जाएगा एक अलग रूम में, यानी एक अलग प्रकार के हॉल में भेजा जाएगा या फिर अलग रूम में भेजा जाएगा, अलग क्लासरूम में भेजा जाएगा, जहाँ पर आपका ग्रुप डिवाइड होगा, यानी कितने रैंक से कितने रैंक तक या फिर कितने मार्क्स से कितने मार्क्स तक के छात्र इस रूम में जाएंगे और इतने मार्क्स से इतने मार्क्स तक के छात्र जो हैं वो अगले रूम में जाएंगे। इसी प्रकार से आपका रूम डिवाइड होगा और उसके बाद उसमें आपकी शुरू होगी Counselling की प्रक्रिया। सबसे पहले आपका वहाँ पर अटेंडेंस होगा, यानी आप वहाँ पर उपस्थित हैं वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पर रजिस्टर करानी होंगी, वहाँ पर नोट डाउन कराना होगा। उसके बाद आपको वहाँ पर जो आपका एंटी रैगिंग फॉर्म है, डोजियर है, वो सारी चीज़ें वहाँ से आपको अवेलेबल हो जाएंगी। अंडरटेकिंग भी वहाँ से आपको मिल जाएगा। उसके बाद अंडरटेकिंग है, डोजियर है, एंटी रैगिंग फॉर्म है, वो सारा फॉर्म आपको भर लेना होगा। और आपका जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, यानी मैं आपको जो अंडरटेकिंग बता रहा हूँ तो आपके डॉक्यूमेंट्स भी लगेंगे, जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं होगा उसका अंडरटेकिंग आपको भरना होगा। और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो दे चुका हूँ, उसका लिंक इस वीडियो में दे देना, उस वीडियो को जाकर के आप बाद में देख लेंगे। मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो बिना मतलब ये भी वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए उस वीडियो को जाकर के आप देखेंगे तो सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके लगने वाले हैं। जो डॉक्यूमेंट्स आपका नहीं होगा उसका आप अंडरटेकिंग भर करके देंगे, वो अंडरटेकिंग फॉर्म BHU के द्वारा ही आपको दिया जाएगा। कोई भी आपको एक्स्ट्रा ऐसा नहीं एफिडेविट बनवा करके लाना होगा। इसके साथ साथ गैप या ड्रॉप ईयर वाले हैं उन्हें भी कोई एफिडेविट नहीं बनवाना होगा, इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखेंगे। अब आपका यहाँ तक प्रोसेस हो गया, यानी आपको एंटी रैगिंग फॉर्म, आपका डोजियर मिल गया, आपका अटेंडेंस हो गया, यह सारा प्रोसेस आपका हो गया। उसके बाद आप सारी चीज़ों को जब फिल कर लेंगे उसके बाद आपको सीरियल नंबर से एक बार बुलाया जाएगा आपके वेरिफिकेशन के लिए।
आपके उसी हॉल में आपको फिर से बुलाया जाएगा जिसमें आपको सारा ये फॉर्म मिला है, वहाँ पर आपको फॉर्म फिलअप करके और एक बार फिर से आपको सीरियल नंबर से बुलाया जाएगा। उसके बाद आपको जो आपने फॉर्म भरा है वो सारी चीज़ें आपका वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद आपको फिर से एक बार और भेजा जाएगा आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई वेरिफिकेशन के लिए, यानी आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए आपको एक बार फिर से भेजा जाएगा अलग हॉल में। वहाँ पर आपके काउंसलर बैठे होंगे। काउंसलर आपके कौन होंगे? वो BHU के असिस्टेंट प्रोफेसर होंगे, एसोसिएट प्रोफेसर होंगे या फिर आपके BHU के प्रोफेसर होंगे। वो सारे प्रोफेसर लोग बैठे होंगे, आपके प्राध्यापक बैठे होंगे और वो आपका डॉक्यूमेंट्स है वो वेरीफाई करेंगे। यानी आपका जो सर्टिफिकेट होगा, जो आपकी मार्कशीट होगी, वो सारा सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल होना चाहिए। उसके अकॉर्डिंग वेरीफाई करेंगे और उसका फोटोकॉपी आपको जमा करना होगा और जो आपका ओरिजिनल कॉपी होगा आपको वापस मिल जाएगा। लेकिन आपको वेरीफाई करने के लिए अपना जो ओरिजिनल कॉपी है उसको लेकर के जाना होगा। मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, जो डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं उसका वीडियो मैं आपको पहले दे चुका हूं, उसका लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो आपको वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है आपका हो जाएगा पूरी तरह से। आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट है, क्या नहीं है, जो नहीं है उसके लिए अंडरटेकिंग भर देंगे, वो सारा प्रोसेस हो गया। यानी आप सबसे पहले आपने कॉल लेटर डाउनलोड किया, वहाँ पर आपने देखा हमारा डेट और वेन्यू क्या है। डेट और वेन्यू देखने के बाद अभी अभी आपका और प्रोसेस बचा हुआ है, मैं उसे बताता हूँ। आपने डेट और वेन्यू देखा, डेट और वेन्यू देखने के बाद आप गए अपने आए अपने फैकल्टी में। फैकल्टी में आपको जिस हॉल में बिठाया जाएगा उस हॉल में आप बैठेंगे, वहाँ पर सारा रूल्स बताए जाएंगे। उसके बाद वहाँ से आपको एक और अदर कमरे में भेजा जाएगा जिसमें बताया जाएगा इतने मार्क्स से इतने मार्क्स तक इस कमरे में, इतने मार्क्स से इतने मार्क्स तक के छात्र इस कमरे में। वहाँ पर आपका अटेंडेंस होगा। उसके बाद आपको जो डोजियर है, एंटी रैगिंग है, इसके साथ साथ आपका अंडरटेकिंग है, ये सारी चीज़ें आपको फॉर्म दिए जाएंगे। उस फॉर्म को आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको सीरियल नंबर से बुलाया जाएगा। वहाँ पर आपकी एक बार फिर से काउंसलिंग होगी, जहाँ पर आपका जो ये फॉर्म आपने फिलअप किया है सारी चीज़ें आपकी देखी जाएंगी। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप के लिए वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाएगा एक अलग हॉल में। उस हॉल में आपका वेरिफिकेशन होगा, आपके सर्टिफिकेट का, आपके मार्कशीट का, वो सारा वेरिफिकेशन कराने के बाद आपका जो अगला स्टेप होगा वो आपका होगा प्रेफरेंस एंट्री फॉर्म को लेकर। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर थंबनेल पर आपका लिखा हुआ है कि फिर से प्रेफरेंस फॉर्म एडिट किया जा सकता है, तो आपको भेजा जाएगा आपके लैंग्वेज लैब में, जहाँ पर आपके कंप्यूटर सेट लगे होंगे। वहाँ पर भी आपके एक एक असिस्टेंट बैठे होंगे, वो सारे लोग आपके लिए बैठे होंगे। आपको सीरियल नंबर से वहाँ पर भी बुलाया जाएगा, यानी आपका फाइल जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएगा हर जगह आपको सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग बुलाया जाएगा। वहाँ पर आपको बुलाया जाएगा कि आपने जो प्रेफरेंस भरा है क्या आप उसी पर रहेंगे या फिर आप एडिट करवाना चाहते हैं। अगर आप नहीं भी भरे हैं तो वो आप फिर से वहाँ पर भर सकते हैं, जिन्हें जिन्होंने पहले भर दिया उसे आप एडिट करवा सकते हैं। यानी आपने कुछ भी अगर उसमें हो सकता है आपसे मिस्टेक हो, आप सोचे हो कि मुझे इसे ऊपर रखना चाहिए, या फिर वहाँ पर आपके विचार अगर बदल जाते हैं कि मुझे ये सब्जेक्ट लेना था, वो सारा प्रोसेस आप एडिट करवा सकते हैं। उसके बाद आप जैसे ही वहाँ पर प्रेफरेंस फॉर्म भर लेंगे, वहाँ पर आपका प्रोसेस डन हो जाएगा। यानी आपके काउंसलिंग के दिन का जो प्रोसेस है वो आपका एक प्रकार से पूरा हो गया। अगर एक बार फिर से आपको समझना है, एक बार फिर से वीडियो पर बैक जाइएगा और समझ लीजिएगा। अगर आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन रह गई हो फिर कमेंट बॉक्स में क्वेरी कीजिएगा। ये नहीं कि मैं वीडियो नहीं देखा और जल्दी जल्दी मैं क्वेरी कर रहा हूँ। पूरा वीडियो देखिए, एक बार फिर से वीडियो देख लीजिए ताकि आपको सारी चीज़ समझ में आ जाए। उसके बाद भी ना समझ में आए तब क्वेरी कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, तभी आपकी क्वेरी का सोल्यूशन आपको सही तरीके से मिल जाएगा। क्योंकि अगर पहले ही वीडियो के माध्यम से मैं बता चुका हूँ फिर आप क्वेरी करेंगे तो फिर मैं बार बार बताऊँ वो चीज़ आपके लिए भी नहीं सही होगी और मेरे लिए भी नहीं सही होगी, इसलिए इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे।
अब आपका यहाँ पर Counselling प्रोसेस पूरा हो गया। अब एक एक प्रकार से मैं कहूँ तो इसमें आपका पूरा दिन जा सकता है, इसलिए आप इसमें ध्यान दे करके आएंगे। आपका जो भी स्लॉट डिवाइड किया गया है, लेकिन आपका पूरा दिन लग सकता है, इसलिए इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। उसी प्रकार से अपना जो ट्रेन टिकट वगैरह है उसे बुक करने का प्रयास कीजिएगा, यानी अपना पूरा दिन आपका जाएगा, उसे देख करके ही अपना टिकट कीजिएगा, या फिर जो भी आपका प्रोसेस होगा कि आपको आगे क्या करना है, कहीं जाना है, तो उतना शेड्यूल अपना पूरे दिन का शेड्यूल कम से कम BHU Counselling को दे करके आप जाएंगे। इस चीज़ को रखिएगा, क्योंकि आपकी Counselling देर भी हो सकती है और टाइम से भी हो सकती है, इसलिए दोनों चीज़ों को आप बैलेंस करके चलेंगे। यहाँ पर आपका पूरा प्रोसेस जब कंप्लीट हो जाएगा, जब आपने प्रेफरेंस अपना एडिट करवा लिया, वो सारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका Counselling डन हो गया। अब आपको BHU campus में यहाँ पर फिलहाल में Counselling प्रोसेस में कुछ नहीं करना होगा। उसके बाद अपने घर जाएंगे, आपको अपना रेगुलर पोर्टल चेक करना होगा, यानी B H U online dot in पर अपना रेगुलर पोर्टल चेक करते रहेंगे, जहाँ पर आपका सब्जेक्ट एलोकेशन और फी पेमेंट का ऑप्शन होगा, उसे रेगुलर चेक करते रहेंगे कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट अलॉट हुआ। अगर आपको कोई सब्जेक्ट अलॉट होगा, जैसा कि इस समय ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों Counselling चल रही है, इसलिए आप, आपका जो सब्जेक्ट है वो उसी दिन के एक दो दिन के अंदर नहीं अलॉट हो रहा है, कभी-कभी बहुत लेट आपका अलॉट हो रहा है, इसलिए पैनिक नहीं हो जाएंगे और आराम से वेट करते रहेंगे। या तो आपका कोई सब्जेक्ट वहाँ पर अलॉट दिखाएगा कुछ दिन बाद, या फिर आपका वेटिंग लिस्ट दिखाएगा, कि दोनों में से कोई एक चीज़ शो करेगा, या तो वेटिंग में शो करेगा या फिर कोई ना कोई सब्जेक्ट अलॉट शो करेगा। जैसे ही आपका सब्जेक्ट अलॉट शो करेगा, आपको अपना फ़ी पेमेंट करना होगा, BHU में एडमिशन आपका डन हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना सब्जेक्ट अपग्रेड करवाना है। जिनका वेटिंग शो करेगा, हो सकता है कुछ दिन बाद उनका वेटिंग अपग्रेड होकर के उन्हें कोई सब्जेक्ट अलॉट होगा, फिर उन्हें उस दिन फ़ी पेमेंट करना होगा। आपको लगभग 24 घंटे का समय दिया जाता है, 6 बजे तक का आपको शाम का समय दिया जाता है आपको अपना फ़ी पेमेंट करने के लिए। इसलिए मैं आपको कहता हूँ हर 12 घंटे में, हर 24 घंटे में आपको अपना वेबसाइट, अपना portal B H U online dot in को चेक करते रहना होगा। यहाँ तक आपका प्रोसेस हो गया। उसके बाद आप अपना फ़ी पेमेंट करेंगे, आपका एडमिशन डन हो गया। उसके बाद आपको सब्जेक्ट लॉक करना है, सब्जेक्ट को अपग्रेड के लिए छोड़ना है, वो सारा आपके ऊपर है। ये पूरा प्रोसेस रहा BHU Counselling 2020 से रिलेटेड। यानी BHU Counselling 2020 का प्रोसेस क्या है ऑफलाइन मोड में, उसके बाद आपका सब्जेक्ट अलॉट हुआ, आपने फ़ी पेमेंट किया और आपका एडमिशन कंप्लीट हो गया। ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया कि आपका Counselling से लेकर के आपके एडमिशन तक का पूरा प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से समझा दिया। अगर अभी भी आपको कोई क्वेरी रह गई हो, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, आपकी क्वेरी का सोल्यूशन जरूर किया जाएगा। और कमेंट बॉक्स में आप अपनी वैलिड यानी जो लॉजिकल क्वेरी हो उसे ज़रूर रखें। आपके मन में जो भी कंफ्यूजन हो अभी भी आप रख सकते हैं, आपकी क्वेरी का सोल्यूशन वीडियोज के माध्यम से लगातार किया जा रहा है। उसके बाद एडमिशन होने के बाद BHU campus में आने के बाद आपको अपना पासबुक यानी बी एच पासबुक वो होता है जिसे BHU का आईडी कार्ड है, यानी उसे पासबुक कहा जाता है BHU में। और उसके बाद आपको लाइब्रेरी कार्ड, आपका हेल्थ कार्ड, वो बहुत सारा प्रोसेस होता है BHU admission 2020 के बाद। यानी आप BHU में एडमिशन लेने के बाद आपको बहुत सारा प्रोसेस फॉलो करना होगा, वाईफाई का आपको आईडी बनवाना होगा जो कि बिल्कुल फ्री होगा। वो सारा प्रोसेस मैं वीडियोज़ के माध्यम से आपको अपडेट करता ही रहता हूँ, इसलिए चैनल के साथ बने रहिएगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना न भूलें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। BHU Counselling 2020 की हार्दिक शुभकामनाएं।
BHU एडमिशन 2020 की हार्दिक शुभकामनाएं। और जिन्हें आपके अगर किसी भी रिलेटिव को, किसी भी परिचित को, किसी भी जूनियर को अगर BHU एडमिशन 2021 में तैयारी करनी हो, यानी BHU के लिए 2021 के एंट्रेंस एग्जाम के लिए तैयारी करनी हो, तो हमारा चैनल सजेस्ट कर दीजिए। उन्हें लगातार चैनल के माध्यम से सही गाइडेंस मिलती रहेगी। और लगातार आप सभी चैनल के साथ बने रहिए और सजेस्ट करते रहिए हमारे इस चैनल को और वीडियोज़ को लाइक करते रहिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।